रोज़ रोज़ एक ही तरह के नाश्ता, रोटी सब्ज़ी रोटी सब्ज़ी खाकर बोर हो गए हैं तो ये नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाने में जितना आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी है और प्रोटीन से भरपूर है। तो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं। मैं यहाँ नॉर्मल चावल दो कटोरी ले रही हूँ। आप जितना बनाएँगे उसकी क्वांटिटी ले लीजिएगा हिसाब से। और एक कटोरी मसूर दाल है। इस दाल से ना बहुत अच्छा स्वाद आता है। और आधी कटोरी उड़द दाल है, धुली हुई उड़द दाल, आधी कटोरी चना दाल है। इन सारे चीज़ों को मिक्स करके बनाना है। इन सबको मिक्स करके मैं यहाँ फूलने के लिए सात से आठ घंटे के लिए छोड़ दूँगी। तो मैं रात में फुलाकर इसे छोड़ रही थी और सुबह इसे पीसूँगी। तो मैं पानी इसको भिगो कर देखिए यहीं पर धो कर हमें रखना है। धो कर अच्छे से और अच्छा पानी डालकर इसको रात भर के लिए भिगोने के लिए छोड़ देंगे। कम से कम पाँच से छः घंटा तो चावल और दाल भिगोने ही चाहिए। और बहुत ही एनर्जी फुल प्रोटीन से भरपूर आज का नाश्ता बनने वाला है, तो ज़रूर बनाइएगा और पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो मैं इसे छोड़ दे रही हूँ फूलने के लिए। तो देखिए धो कर मैं इसे अच्छा से साफ़ पानी डालकर ढक कर इसे पाँच से छः घंटा के लिए छोड़ दे रही हूँ। अब इसे सुबह के टाइम में मैं इसे देखी तो ये पूरे तरह से फूल कर ये डबल हो गया था चावल और दाल। अब यहीं पर इसको पीसेंगे। तो जो पानी हम डाल कर रखे थे ना दोस्तों, उसी पानी से हम पीसेंगे। उससे फर्मेंट बहुत अच्छा होता है, हमारा दाल चावल बहुत अच्छा उठता है। उससे ना रोटी हो या इडली हो बहुत अच्छा बनता है। तो ये हमारा मानना है, आप देख लीजिएगा। तो मैं यहाँ एक जार ले रही हूँ। अब इसमें डाल दूँगी दाल और चावल, एक और अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी। एकदम स्मूथ बनाना है हमें, दरदरा नहीं रखना है। अब यहीं पे इसी पानी से मैं पीसूँगी। तो आप अलग से पानी डालना चाहोगे तो डाल लीजिएगा, मैं तो इसी पानी से पीसूँगी। इससे ना फर्मेंट बहुत अच्छा होता है और फूलता बहुत अच्छा है। तो चलिए मैं इसे पीस कर दिखाती हूँ। दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर देखिए पीस कर मैं रेडी हो चुकी हूँ। तो इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ। और बहुत ही टेस्टी एनर्जी से भरपूर आज बनने वाली है नाश्ता। रोज़ रोज़ के नाश्ते से कुछ अलग है। बच्चे लोग हफ्ते में चार दिन तो यही बनवाएंगे। हमारे यहाँ बस यही हो रहा है, मन भर नहीं रहा है किसी का, पेट तो भर जा रहा है। तो चलिए और जो बाकी बचे थे वो भी पीस कर रख ली हूँ। मैं इसे ढक कर आधे घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए छोड़ देती हूँ और बहुत ही अच्छा एक टेस्टी चटनी बनाती हूँ। तो चलिए मैं चटनी बनाकर रेडी करती हूँ। चम्मच यहाँ पे घी लूँगी। इसी में गर्म होने के बाद प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन और लाल मिर्च मैं इसे भिगो कर रखी थी गर्म पानी में। लाल मिर्च को इससे स्वाद आता है।
लाल मिर्च अगर नहीं चाहते हैं खाना तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ स्वाद के अनुसार नमक ले लूँगी और इसे भून लूँगी तब तक जब तक इसका पानी एकदम ख़त्म ना हो जाए, एकदम टेस्टी ना बन जाए। तो ढक कर मैं इसे दो मिनट के लिए सौटे करूँगी। तो देखिए हो गया था तैयार। प्याज और टमाटर सब गल गए थे और मिर्च भी। तो मैं इसे निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तो बहुत ही टेस्टी मोमो चटनी बनने वाली है। तो मोमो दुकान वाले बस ऐसे ही बनाते हैं, बहुत ही सुंदर और टेस्टी चटनी। तो चलिए ठंडा हो चुका था यहाँ पे, मैं इसे पीस लेती हूँ। तो देखिए मैं इसे हवा पंखे में रखी थी तो दो मिनट में ये ठंडे हो चुके थे। मैं एक जार लूँगी और इसमें पीस लूँगी। बहुत ही टेस्टी चटनी बनकर तैयार है। तो इसी तरह से हमें बना लेना है दोस्तों। और गर्मी के दिनों में ना कुछ भी खाने को मन नहीं करता है, लेकिन तीखा चटपटा और बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बनाएंगे तो आसानी से खा लेंगे। तो चलिए थोड़ी सी पानी डालकर मैं इसे पीस लेती हूँ। और देखिए बहुत ही लजीज चटनी बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी दिख रही है ना। तो इसी तरह से हमें बना लेना है। तो अब चलिए बनाते हैं। जो बैटर तैयार करके रखी थी उसे देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे बैटर देख लेती हूँ। इसे आधे घंटे छोड़ी थी, ये फर्मेंट हो चुका है। फिर भी मैं इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से कलछी से मिक्स कर लूँगी, मतलब इसे फेंटना बोलते हैं। तो मैं इसे फेंट लूँगी अच्छे से। तो फेंटना इसको ज़रूरी है दोस्तों, थोड़ा सा फ्लफी होता है, थोड़ा सा हल्का हो जाता है, तो इससे ना हमारा रोटी या इडली बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए रेडी हो चुका है। गैस जलाकर तवा रखती हूँ और तवा बहुत ही हीट होना चाहिए।
मैं इसे।
तो मैं इसमें एक चम्मच घी या तेल आप कुछ भी डाल सकते हो, मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसे बहुत तेज़ गर्म होने देना है, एकदम तेज़ गर्म होने देना है तवा को, तब इसमें बैटर डालेंगे। और बहुत ही टेस्टी आज की नाश्ता प्रोटीन से भरपूर होने वाली है, इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं कटोरी से देखिए इसको डाल रही हूँ और थोड़ी सी हाथों से इस तरह से फैलाऊंगी, कलछी बिल्कुल नहीं लगाना है यहीं पे। और इसे इसी तरह से छोड़ देना है और तेज़ आंच रखने देना है। तेज़ आंच में ही बहुत अच्छा पकता है। तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि ऊपर से कितनी जालीदार होने वाली है। तो देखिए इतना अच्छा फर्मेंट हुआ था, कितनी अच्छी जाली आई है, ओ कितना सुंदर दिख रहा है ना। अब इसमें थोड़ी सी और घी और तेल डालिए और अंदर से अच्छे से पकने दीजिए। और फिर देखेंगे कि अंदर से एकदम लाल हो चुका है और ऊपर से भी सीख चुका है। तो लीजिए हमारा पहला रोटी तैयार है, एकदम जालीदार पराठे बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी। तो एक ही तरफ से हमें सेकना है दोस्तों, दोनों तरफ से नहीं सेकना है। तो लीजिए बनकर हेल्दी और टेस्टी प्रोटीन से भरपूर नाश्ता रेडी है चटनी के साथ, बहुत ही स्पेशल। तो लीजिए आप इंजॉय कीजिए, बहुत ही टेस्टी आज की नाश्ता है। तो रोज़ के वही बोरिंग खाना खाकर अगर नाश्ता खाकर बोर हो गए हैं तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए कितना मुलायम है, मैं हाथ में लेकर भी आपको दिखाती हूँ, मोड़ूंगी तो फिर वैसी आ जाएगा। देखिए कितना अच्छा है, दाल और चावल से ये बने हुए हैं दोस्तों, और किसी चीज़ का नहीं इस्तेमाल यहाँ पर नहीं हुआ है, कोई सोडा का इस्तेमाल नहीं हुआ है, इनो का इस्तेमाल नहीं हुआ है, और एकदम daal chawal से बहुत ही टेस्टी और यमी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है।
तो लीजिए, अब आप खाइए और इन्जॉय कीजिए। और फ्रेंड, मेरी चैनल पर आप नए हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अच्छी लगे तो शेयर भी कीजिएगा और अपना सपोर्ट और आशीर्वाद हमेशा बनाए रखिएगा। तो लीजिए, पहला बाइट आपके साथ शेयर करती हूँ। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता आजकल बनकर तैयार हो गई। आप इंजॉय कीजिए, एक बार ज़रूर बनाइएगा। दोस्तों, कैसी लगी आज की नाश्ता बताइएगा। अगर आप अपने घर में बनाएंगे तो हमें ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड, आज की रेसिपी इतनी हेल्दी और इतनी टेस्टी है ना, बच्चों का तो फेवरेट होने वाला है। हफ्ते में चार दिन आपसे यही बनवाएंगे और बहुत ही टेस्टी। जो नहीं खाते होंगे नाश्ते में ना, वो भी मांग मांग कर खाएंगे और बड़े का तो फेवरेट है ही है। तो देखिए कितनी आसानी से बन गई ना आज की नाश्ता, कोई तामझाम नहीं, बहुत अच्छी से बन गई और परेशानी भी नहीं। तो चलिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।